हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल WRRIORS पे। हम यहाँ पर लाते हैं बहुत ही सारे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल टॉपिक्स और इसे हम समझाते हैं बहुत ही सरल भाषा में। सो गाइज, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है WEB DATA MANAGEMENT WITH XML। So guys, हमने अपने अगले वीडियो में देखा था कि XML क्या है और आज हम देखेंगे कि XML करता क्या है। सो गाइज, XML दो चीज़ों को सपोर्ट करता है, पहले तो एक डेटा इंटीग्रेशन और दूसरा data exchange. So guys, data exchange के अंदर दो सिचुएशंस होती है, पहली तो वेब पब्लिशिंग फ्रेमवर्क और दूसरी डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा प्रोसेसिंग, राइट। तो आप यहाँ पर एक फिगर देख रहे हो कि उसके अंदर दो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन वन और एप्लीकेशन टू। तो आप देख रहे हो कि एप्लीकेशन वन क्या करती है, वो इंटरनल जो हमारा डेटा होता है उसको मैनेज करती है, राइट। तो आप देख रहे हो यहाँ पर एक डेटा सोर्सेज है, उसके अंदर जो हमारा डेटा आता है वो क्या होता है, जाता है XML डेटा के अंदर, और XML डेटा के थ्रू वो कहाँ पर जाता है, वेबसाइट, पीडी डॉक्यूमेंट और स्पेशलाइज लैंग्वेज के अंदर। तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि एप्लीकेशन वन है वो एक सर्वर है और एप्लीकेशन टू है वो एक क्लाइंट है, राइट। आप मैंने पहले ही बोला कि इसके अंदर दो सिचुएशन होती है, एक तो है वेब पब्लिशिंग फ्रेमवर्क और दूसरी डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा प्रोसेसिंग, राइट। तो वेब पब्लिकेशन फ्रेमवर्क के अंदर क्या होता है कि application one is act as a web server and application two as a client, right. और दूसरे के अंदर आप देख रहे हो कि क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा प्रोसेसिंग। तो इसके अंदर क्या होता है, complex data processing is possible by combining set of site, right. अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक फिगर दी हुई है कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है ये, ये कन्वर्जन ऑफ XML, ये XSLT engine. सो ये पूरा प्रोसेस कैसे होता है वो मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले हमारा जो डेटा आता है वो डेटाबेस के थ्रू हमारा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर जाता है, राइट। वहाँ से हमारा डेटा जाता है XML के अंदर। वहाँ पर यहाँ पर क्या होता है, जो डेटा होता है वो XML के अंदर कन्वर्ट होता है with help of XSLT programs, right. और उसके बाद हमारा जो डेटा होता है वो जाता है XSLT engine के अंदर और वहाँ पर हमारा डेटा XML फाइल के अंदर होता है। सो वहाँ से डेटा हमारा वेब में जाता है और हमें यहाँ पर अप-, अपनी जो वेब एप्लीकेशंस है वो दिखती है, राइट। अब उसके बाद आता है डेटा इंटीग्रेशन। तो डेटा इंटीग्रेशन का सिंपली पर्पस क्या होता है, मीन्स आप देख रहे हो यहाँ पर एक ए है, बी है और सी है। मीन्स आप समझिए कि तीनों अलग-अलग रिसोर्सेज के डेटा है और वो सारे डेटा किसी एक जगह पर आके उसको हम कंबाइन करते हैं, उसको हम बोलते हैं डेटा इंटीग्रेशन। सो गाइज, मैं आशा रखता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्या-, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप इसी तरह का मटेरियल देखना चाहते हैं तो उसको Instagram हमारा जो पेज है उसको जाके फॉलो कीजिए। Thank you.